नमस्कार किसान भाईयो आप सभी केक वार्फिर्ट से स्वागत है हमारी चैनल इल्पिटल में आज हम बात करेंगे वेलीडामाइसीन के वारे में यह किस तरीके से काम करता है क्यों यह इतना एफेक्टिव है क्या क्या चीजों को यह रोप सकता है क्या इसका डोस दिया गया है किस फसल में हम डाल सकते हैं ऐसी हम पूरी कंप्लिट डिटेल इस वीडियो में जानेंगे सबसे पहले बात करते हैं वेलीडामाइसीन क्या है तो यह एक केमिकल है जो की एंटी बायोटिक है उसी के साथ में फंगिसाइड भी है और यह सिस्टमिक तरीके से काम करता है इसका मतलब यह कि पहले एब्सॉब होगा फंगस के पास जाएगा और उसे अच्छे तरीके से मारेगा मतलब उसमें एक कॉंटेक्ट का आक्शन नहीं होगा उसको अंदर से किल करने की इसमें प्रोसेस होती है अब हम बात करते हैं कि वेलिडामाइसिन जो है वो दो प्रकार से काम करता है एक तो यह फंगी साइट का काम भी करता है और यह वेक्टेरिया साइट का भी काम करता है इसका मतलब यह कि जो वेक्टेरियल इंफेक्शन होते है जैसे bacterial postulate बगेरा होता है उन सबको भी reduction करने में काम करता है इसलिए इसे antibiotic भी कहा जाता है विशेस्ट अगर हम देखें तो validomycin जो है वो इस पीसले निकाला गया था seed blight disease के लिए लेकिन ये other disease को भी control करता है जिसके बारे में भी आपको वीडियो में बताऊँगा उससे पहले अगर हम बात करें कि इसका काम करने का तरीका कैसा है तो ये क्या करता है कि जो हमारी fungus होती है उसकी जो हाइपी होती है मतलब जो बाहर की cell होती है ये उसे damage कर देता है और धीरे-धीरे करके उसकी जो damaging होती है उसे बढ़ा कर उसे open कर देता है जब वो open कर देता है तो जो fungus होती है वो बाहर की जो चीजे है उनसे अपने आपको protect नहीं कर पाती और धीरे-धीरे करके मर जाती है इस तरीके से validamycin जो है वो काम करता है और valid amacin का काम करने का तरीका इतना unique है कि जो fungus है उसके उपर इसका reduction percentage जो है वो काफी ज़्यादा high दिया गया है विसे इस अगर देखें तो जो seed blight rogue है इसके अंदर अगर आपको valid amacin डालते हैं तो बहुत effective result मिलता है और बहुत quickly है आपकी फसल के उपर इसका result आपको दिखने लगता है अगर आप rice में blast अगर लगा हुआ हो तो भी valid amacin का उपयोग करते हैं तो आपको बहुत अच्छे result इस पर मिलते हैं वैसे company ने इसका level claim जो लिया है वो सिर्फ और सिर्फ rice के उपर लिया है मतलब धान के उपर ही लिया है लेकिन आप इसे other fossil में भी डाल सकते हैं क्योंकि जो valid amacin होता है यह राइजोटोनिया जो होती है उनके उपर भी काफी अच्छा result देता है राइजोटोनिया जो fungus होती है उसके बारे में आपको बदा देता हूं जो जड़ से related fungus होती है जिनकी काम जो होता है वो जड़ के पास कुछ भी जगा बना कर उसे damage करने का होता है तो वो जो है सब राइजोटोनिया वाली में आती है जैसे आप देख सकते हैं कि root rot stem rot और collar rot यह सब राइजोटोनिया वाली ही fungus होती है जो कि यह अपने पौदे को effect डालती है लेकिन उनके उबर भी इसका काफी अच्छा control है अगर आपके यहां पर ऐसा लगता है कि आपके यह root rot का take है यह फिर stem rot का take है तो आप validamice ने उसके अंदर डाल सकते हैं और इसका एक और effective combination आया है जिसमें यह hexagonozool के साथ आ रहा है तो उसमें जो है आपको इसका result जो है काफी ज्यादा अच्छा दिखेगा आपने देखा होगा कहीं पर आपके पौदे जो है अचानक से super है होते हैं ज्यादा temperature होने की वज़े से तो वो जो है root rot या फिर collar rot की समस्चा होती है तो वहाँ पर भी आप इसे डालेंगे तो आपको result मिलेंगे इसका मतलब यह कि हम देख सकते हैं कि जो validamice ने यह antibiotic की तरह तो काम करता ही है वेक्टेरियास की जो disease होती है उन्हें भी म control कर सकता है अब अगर हम बात करें कि इसके dosage क्या दिये गए है तो जो seed blight है उसके लिए इसका dosage दिये गए है कि 600 से लेके आपको 800 ml प्रती एकड में डालना होता है single validamice अगर आप डालते हैं तो उसी के साथ में इसका जो price है वो आपको बहुत ही सस्ता मिल जाएगा अच ही चुका हों कि काफी यूनिक तरीके से काम करता है और इसका जो result होता है वो तुरंद में आपको मिलता है जैसे अगर आपने आज डाला है तो कल से इसका जो result है वो आपको मिलना चालो हो जाता है तो यही सब कुछ है validamice in 3% L के बारे में 3% L का मतलब होता है कि इसका 3% liquid formulation में डिजॉल किया गया है